परमाडू उसे तोड़ी बहुत बड़ी कवर अमेरिका से आई, अमेरिका अपने जुमसेट प्लेइन को अफग्रेड कर रहा है और असरदार बना रहा है। डुमसेड प्लेइन मतलब ऐसा प्लेइन जो कयामत के दिन के लिए बनाएगे यानि पर्माडू हमले वाली कयामत से बचाने वाला प्लेआगे चंद सेकंड में सर्वनाश पर्माणू युद्ध की इस विधुन्सकारी पितरत से सभी देश दरते हैं उसी प्रलेंग कारी पर्माणू युद्ध को लेकर बहुत खतरनाक इंटरनेशनल वार्निंग सामने आई है वार्निंग ये है कि अमेरिका अपने डूमस्टे प्लेइन को अपग्रेड करने में लगा है डूमस्टे प्लेइन नाम से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं डूमस्टे प्लेइन मतलब ऐसा प्लेइन जो कयामत के दिन के लिए बनाया गया है हिरोश्रिमा और नागा साकी पर हुए पर्माणू हमलों का हश्र पूरी दुनिया के सामने है पर्माणू हमले का अंजाम कयामत से कम नहीं हुता उसी परमाणु हमले वाले क्यामत के दौरान ये विमान अपना काम करेगा अमेरिका के 221 फीट लंबे इस प्लेन को फ्लाइंग पैंटगेन भी कहा जाता है ये अमेरिका के एडवानस डे एर बॉन कमांड पोस्ट है युद के दौरान इस प्लेन के जरीए आस्मान में उड़ते हुए ही कमांड दी जा सकती है अमेरिका के इस पेशल डूमस्डे विमान का नाम है E-6P Mercury इस विमान के जरीए पर्मानु युद छेड़ा भी जा सकता है और पर्मानु युद के दौरान बचा भी जा सकता है आखिर अमेरिका के डूमस्डे प्लेन को क्यों अप्ग्रेड किया जा रहा है डूमस्टे प्लेन को अड्वान्स बनाने की वज़ा क्या परमाणू युद्ध है क्या अमेरिका के इस एक्षन की वज़ा दुनिया में परमाणू हथियारों की बढ़ती तादाद है दुनिया में एक बार फिर परमाणू हथियारों की संख्या बढ़ने लगी है सबसे अधित पर्माणों हत्यार चीन बढ़ा रहा है स्टाउक होम इंटरनाशनल पीस रिसरच इंस्टीटिउट यानी सिपरी के मताबिद दुनिया में 12,512 पर्माणों हत्यार है जिन में से 9,576 पर्माणों हत्यार इस्तमाल के लिए तैयार है दुनिया में जिस तरह न्यूकलियर युद्ध की बाते हो रही है अमेरिका जिस खत्रे से डरा हुआ है वो सिर्फ ख्याली बाते नहीं है ये बहुत ही पुखता वार्निंग है रूस ने खुलम खुला बोल दिया है कि रूस के अस्तित्वों पर खत्रा आया तो परमाणू बम का इस्तमाल होना तैय है अमेरिका के लिए खत्रा तो और बड़ा है क्योंकि उसे एक साथ दो दो परमाणू महाशक्तियों से लड़ना है एक तरह रूस है जिसने अपनी परमाणू सेना को युद के लिए रेडी रहने का आदेश दे रखा है वहीं दूसरी और चीन है जो दिन रात अपने परमाणू जखीरे को बढ़ाने में लगा है सिपरी के मताबिक पिछले एक बरस में दुनिया में 86 नए परमाणू पम तैयार हुए है 2022 में हमले के लिए तैयार परमाणू हत्यारों की तादाद 9,490 थी जो 2023 में बढ़कर 9,576 हो गई है ऐसा एक भी दिन नहीं है जब अमेरिका के वाइट हाउस में न्यूकिलर बम पर सीक्रेट मीटिंग नहीं होती एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरता जब बाइडन प्रशासन अपने एटम बम वाले दुश्मनों पर मन्थन नहीं करता बाइडन के ऑफिस में रूस के राश्पती पुतिन की रणनीती पर चर्चात होती है शी जिन पिंग के न्यूकिलर पावर पर भी प्रेजेंटेशन दिया जाता है वाइट हाउस की इस मीटिंग में उत्तर कॉरिया के सुप्रीम कमांडर किम जॉंग उन को भला कैसे नजर अंदास किया जा सकता है अमेरिका की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि चीन और रूस दोनों देशों ने एक साल में 72 नए परमाणो बम तयार कर लिये हैं जो कभी भी हमले के लिए तयार है सिप्री के मताबिक पिछले एक बरस में चीन ने हमले के लिए तयार 60 नए परमाणो बम बनाए है वहीं रूस ने एक साल में 12 ने परमाणो बम तयार कर लिये है सवाल है क्या इसी वजह से अमेरिका अपने डूम्सडे प्लेन को और अपक्रेड करने में लगा है क्योंकि परमाणू युद्ध हुआ तो क्या होगा चौतरफा तबाही होगी सर्व नाश होगा नूकलर बॉमर लॉंच किये जाएंगे सीक्रेट एर बेस से सीक्रेट उड़ाने भरी जाएंगी ये ऐसा वक्त होगा जब परमाणू बलास्ट का खत्रा पूरी दुनिया पर मंडराएगा एक सूपर बॉमर के कॉक्पिट से कैसा नजारा देखने को मिलेगा मिसाइल लॉंच की जाएंगी उन्हें रोकने के लिए मिसाइल डिफेंस सिस्टम आक्टिव हो जाएंगी आसमान से जमीन की तबाही का मनज़र कुछ ऐसा होगा युक्रेन युद के दोरान बड़े हुए परमानों बमों की तादाद ने दुनिया को डरने की बहुत बड़ी वजात दे दी है वहीं अमेरिका E-6B मरकरी के साथ साथ E-4B नाइट वाच नाम की प्लेन को और भी एडवांस बना चुका है जो की परमानों हमले को भी जहिल सकता है अमेरिका के E-6B मरकरी और E-4B नाइट वाच ऐसे स्पेशल विमान हैं जिनका परमानों हमला भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता अमेरिका का E-4B नाइट वाच दिखने में अमेरिके राश्वपते के हवाई जहाज एर फॉर्स वन्स जैसा जरूर है लेकिन उससे बिलकुल अलग है ये इतना कुक्त है कि पूरी दुनिया अमेरिका के इस हवाई जहाज को भी डूम्स डे प्लेन के नाम से जानती है डूम्स डे का मतलओ दुनिया का आखरे दिन यानि प्रलाए और कायमत के उसी खतरनाक दिन से निपटने के लिए बना है अमेरिका का ये विमान E-4B Night Watch पर परमाणू हमले का भी कोई असर नहीं पड़ता इस विमान पर परमाणू धमाके के वक्त निकलने वाली खतरनाक रेडियेशन और भयानक गर्मी भी बेअसर साबित होती है परमाणू हमले के वक्त E-4B Night Watch में अमेरिका के राष्ट्रपती, रक्षा मंत्री और सेना के सबसे सीनियर अधिकारी बिल्कुल सुरक्षित रह सकते हैं E-4B Night Watch को पहली बार शीत युद्ध के दोरान 1973 में डिजाइन किया गया था और आज अमेरिका के पास ऐसे चार विमान हैं अमेरिका अपने राष्ट्रपती की सुरक्षा से जरा भी संजहता नहीं करता इसलिए हमेशा एक डूमस्डे प्लेइन अमेरिकी राष्ट्रपती के साथ विदेश के दोरों पर जाता है E-4B Night Watch परमानू हमले को कैसे जिल सकता है इसे जान लीजिए E-4B Night Watch विमान की कॉक्पिट में एक खास दरहक जाली लगी होती है जो उसके विंचिल्ड को परमानू हमले के असर से बचाती है प्लेइन की बॉडी पर भी परमानू धमाके से पैदा हुई गर्मी और उसके रेडियेशन्स बचाने वाला पूरा कवच लगा है इस डूमस्टे प्लेइन को हवा में उड़ते बंकर की तरह बनाया गया है ताकि परमानू जंग छिड़ने पर जब जमीन पर रहना खत्रे से खाली ना हो तो अमेरिका के राश्ट्रपती, अमेरिका के रक्षामंत्री और सेना के सीनियर एदिकारियों को लेकर ये आसमान में उड़ जाए लेकिन E-4B नाइट वाच का रूल यहीं खत्म नहीं होता बलकि उसमें कम्यूनिकेशन और मॉनिटरिंग के बेहद हाइटेक एक्विप्मेंट भी लगे हैं यानि अमेरिका का डूम्सडे प्लेन हवा में उड़ते वार रूम का काम भी कर सकता है यानि परमाणू युद्ध की सूरत में जब अमेरिका की सेना का जमीन पर मौजोद कम्यूनिकेशन सिस्टम भस्त हो जाए तब उसका डूम्सडे प्लेन हवा में कमांड और कंट्रोल सेंटर बन जाएगा ताकि अमेरिकी राश्टपती आस्मान में रहकर जमीन पर लड़ी जा रही जंग पर बारीकी से नज़र रख सके E-4B नाइट वाच का कम्यूनिकेशन सिस्टम इतना तगड़ा है कि उसके जरिये अमेरिका के राश्टपती और उनके सेने अधिकारी दुनिया के जिस भी कोने में अमेरिका की वाच तैनात है वहाँ उससे संपर्क कर सकते हैं उसे परमाणू हमले का ओर्डर दे सकते हैं यहां तक की डूम्स्डे प्लेन अमेरिका के राश्टपती के ओर्डर को नीचे पानी के अंदर में मौझूद परमाणूपन डुपियों और इंटर कॉंटिनेंटल बिलिस्टिक मिजाईलों तक भी पहुँचा सकता है इन्ही वजहां से E-4B नाइट वाच को अमेरिका का ओड़ता पैंटागॉन भी कहा जाता है मतलब अमेरिका का ओड़ता रक्षा मंत्राले लेकिन असली पैंटागॉन से भी ज्यादा हाई टेक और सुरक्षित लेकिन ऐसा विवान सिर्फ अमेरिका के पास ही नहीं है रूस के पास भी हवा में उड़ने वाला ऐसा ही प्लेन है जो परमाणू बंकर का काम करता है रूस की इस खास विवान को फ्लाइंग क्रेमलिन के नाम से जाना जाता है रूसी अधिकारियों के मताबिक परमाणू हमले के स्थिती में राष्टपती व्लादिमेर पोतेन और टॉप लेवल के अधिकारियों को महफूज रखने के लिए इस विमान को बनाया गया है फ्लाइंग क्रेमलिन रूस में बना इल्यूशिन 1L-80 विमान है इस विमान में कॉक्पिट को छोड़कर एक भी खिड़की नहीं है यहां तक कि कॉक्पिट के शीशे पर भी परमाणू हमला बेऊसर साबित होगा रूस का ये प्लेन हवाई कमांड सेंटर के तौर पर काम करता है जहां से पुतेन परमाणू बम का बटन भी दबा सकते हैं इसके अलावा परमाणू हमले से बचने के लिए रूस में पुतेन के लिए टौप सिक्रेट परमाणू बंकर भी बनाए गए है रूस के ये परमाणू बंकर साइबेरिया में बनाए गए है साइबेरिया में रूस के कई परमानो बंकर है लेकिन ये किसी को नहीं पता होगा कि पुतिन किस बंकर में मौजूद है दावा किया जाता है कि पुतिन का बंकर इतना मजबूत है कि उस पर परमानो बंकर भी असर नहीं होगा दावा तो यहां तक है कि पुतिन का सबसे खास परमाणू बंकर इतना बड़ा है कि उसमें एक लाख लोग शरण लेकर अपने आपको परमाणू हमले से बचा सकते हैं। पोतिन की तरह ही चीन में भी शी जिन्पिंग को परमाणू हमले से बचाने के लिए खास न्यूकिलर बंकर बनाया गया है शी जिन्पिंग का न्यूकिलर बंकर धरती के अंदर मौजूद वोट थिकाना है जहां परमाणू हमले का कोई असर नहीं होगा चीन का ये खुफिया परमानु बंकर कहां है? अगर चीन पर परमानु हमला हो गया तो चीन की प्रेजिडेंट समेट सेना के टॉप आफिशियल कहां शरण लेंगे? शी जिन पिंग का ये परमानु बंकर 24 इंटू 7 एक्टिव रहता है चीन की प्रेजिडेंट सेना के सदस से 24 गंटे उसमें दैनात रहते हैं सातों दिन उनकी शिफ्ट लगती है चीन का ये परमानु बंकर बीजिंग में सरकार की मुख्याले से 20 किलोमेटर उत्तर पश्चिम में एक राश्य उद्यान के नीचे बनाया गया है जो पीले के जोइंट बैटल कमांड सेंटर का हिस्सा है यहां जाने का रास्ता बीजिंग शेहर के बीचों बीच मौजूद फॉर्बिडन सिटी से डाइनमेन वेस्ट स्ट्रीट से आगे बढ़कर जी जुवान रोड से होते हुए मिजूआं रोड और वहां से हने रोड से आगे बढ़कर फॉरेस्ट पार्क पहुंद